सभी प्यारे व्यूअर्स का वार्म वेलकम करता हूँ Yet Your English Tutor पे। आज सुबह का 18 मई का फर्स्ट Editorial पढ़ेंगे The Hindu का, Predictable Counter इसका टाइटल है। आपको सुन के थोड़ी सी हैरानी होगी कि अमेरिका ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है जिसमें 160 कंट्रीज़ में इंडिया को 8वें स्पॉट पे रखा जाता है इस साल। और ये लिस्ट काई की है भाई कि किस कंट्री में कितनी संभावना है जिनोसाइड होने की, मास किलिंग होने की, हज़ारों लाखों लोगों की हत्या होने की। तो दुनिया में 8वें नंबर पे सबसे ज़्यादा संभावना यूएस को लगती है कि भारत में है, इंडिया में है। और इस रिपोर्ट को भारत सरकार ने कैसे काउंटर किया है, इस चीज़ को इस आर्टिकल में बताया गया है। चलिए शुरू करेंगे आर्टिकल को। इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, अपना क्विज देख लो, अच्छे लेवल का क्विज मिलेगा इस पर आपको, कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर और वोकैब सभी एस्पेक्ट्स का। सॉल्यूशंस इस क्विज के क्लास के लास्ट में करवाऊंगा। पूरे मन से आर्टिकल को पढ़ो और 8 में से 8 मार्क्स लो। चलिए शुरू करें क्लास को। आइए कुछ नया सीखते हैं। चलिए, कह रहा है जी Predictable Counter. देखिए काउंटर का मतलब होता है रिप्लाई, जवाब, और प्रेडिक्टेबल हर वो चीज़ है जिसको प्रेडिक्ट किया जा सकता हो, जिसको एक्सपेक्ट किया जा सकता हो। जैसे आपको पता था कि ये होने वाला है तो वो मामला प्रेडिक्टेबल मामला था आपके लिए, आप उसको ऑलरेडी एक्सपेक्ट या एंटिसिपेट कर रहे थे। कह रहे जी भारत सरकार से जो रिप्लाई आया है अमेरिका की इस रिपोर्ट का, वो काफ़ी प्रेडिक्टेबल है, हमें पहले से ही पता था कि भारत सरकार ऐसा ही कुछ बोलने वाली है। आगे बात समझ में। चलिए बात हो रही है on India's reaction to the US reportage on religious persecution. बात हो रही है भारत की रिएक्शन की, भारत की प्रतिक्रिया की, रिस्पॉन्स की, और किसके सामने, टू लगा के बता रहा है, अमेरिका की रिपोर्टेज के सामने, अमेरिका की रिपोर्टिंग के सामने। रिपोर्टेज और रिपोर्टिंग एक ही बात है, और रिपोर्टेज या रिपोर्टिंग है ऑन लगा के बता रहा है रिलीजियस परसिक्यूशन पे, धर्म के नाम पे लोगों को सताए जाने पे। परसिक्यूशन यानी टॉर्चर, किसी को सताना, किसी को एक्सप्लॉइट करना। आगे बात समझ में। तो यूएस की एक रिपोर्टिंग आई है, एक रिपोर्ट आई है जो रिलीजियस परसिक्यूशन की बात करती है। भारत का जो रिएक्शन है इस रिपोर्ट के लिए वो काफ़ी प्रेडिक्टेबल है, ऑलरेडी दुनिया को पता था भारत ऐसा ही कुछ रिएक्ट करने वाला है। चलिए आगे बढ़ेंगे, ये वर्ड्स देख लेना। परसिक्यूशन बहुत दिनों बाद आया है वर्ड, इसका मतलब होता है हैरेसमेंट या टॉर्चर, डिस्क्रिमिनेशन। अगर आप किसी को रिलीजन के नाम पे या फिर उसके जेंडर के नाम पे या उसकी जाति के नाम पे परेशान करते हैं, उसको इन्फीरियर बताते हैं, है ना, उसकी जो है फ्रीडम्स को लिमिट करने की कोशिश करते हैं, तो उस आदमी को आप परसिक्यूट कर रहे हैं।
समझ गए? अब ध्यान ये रखना है कि ये परसिक्यूशन वर्ड जो है ना, कौन सा वर्ड? परसिक्यूशन। इस वर्ड को एक दूसरा वर्ड है जो कि है प्रोसिक्यूशन। क्या है जी? प्रोसिक्यूशन। इससे कंफ्यूज नहीं करना है, दोनों एक जैसे दिखने में लग रहे हैं, है ना, परसिक्यूशन प्रोसिक्यूशन, लेकिन प्रोसिक्यूशन डिफरेंट वर्ड है, परसिक्यूशन अलग वर्ड है। मैं चाहता हूं कि प्रोसिक्यूट वर्ड को आप या प्रोसिक्यूशन नाउन को आप डिक्शनरी में चेक करें। कुछ लोगों को तो इसका मीनिंग ऑलरेडी पता है क्योंकि काफ़ी बार करवा चुका हूँ, और कमेंट्स में पोस्ट करें। पोस्ट करोगे तो दोनों वर्ड्स आपके दिमाग में परमानेंटली मेमोरी में बैठ जाएंगे। साथ साथ ये काम जरूर किया करो, लिखोगे ना, लिखने से चीज़ें दिमाग में बैठती हैं, आपको अच्छे से पता होगा। चलो डालना डिक्शनरी में से देख के डालना भले ही, लेकिन लिखना ज़रूर, जिनको आता है वो तो ज़रूर लिखें। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। कह रहे जी introspection will do India good in areas where it faces international criticism. कह रहे जो इंट्रोस्पेक्शन है ये क्या होता है भाई? इंट्रोस्पेक्शन तोड़ के बताया हुआ ना वर्ड आपको मैंने। स्पेक्ट मतलब देखना, इंट्रो मतलब अंदर, और शन लगा के इसको बनाया नाउन। अपने अंदर देखने का काम, अपना आत्ममंथन, सेल्फ एग्जामिनेशन, गिरेबान में झांकने का काम कहलाता है इंट्रोस्पेक्शन। कह रहे जी अपने गिरेबान में जो झांकने का काम है, इंट्रोस्पेक्शन जो है, वो इंडिया को गुड करेगा, वो इंडिया की भलाई करेगा। और किन एरियाज में भाई? उन एरियाज में, उन मामलों में जहाँ पे वेयर इंडिया फेस करता है, सामना करता है अंतर्राष्ट्रीय आलोचना का, इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म का। आई बात समझ में? तो कहीं पे भी इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म हमें मिलता है ना, तो जवाब उसको ऐसा ना दो मतलब जिससे आपको लगे कि सामने वाले को लगे कि आप जो है लॉजिकल बात नहीं कर रहे हो। बात लॉजिकल करो, जवाब लॉजिकल दो, और इंट्रोस्पेक्शन जरूर करो साथ में कि कहीं हम में कोई कमी तो नहीं है जो दुनिया हम पे उंगली उठाती है। इंट्रोस्पेक्शन आपका सब्जेक्ट है, will do इसकी वर्ब है, इट सब्जेक्ट है, फेसेस इसकी वर्ब है, इट आया ऑफकोर्स इंडिया के लिए, इंडिया सिंगुलर है तो इट की वर्ब भी सिंगुलर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आर्टिकल की सारी वोकैब आपको दिखाएंगे। ये वर्ड आए ना इंट्रोस्पेक्शन, परसिक्यूशन, एक साथ इन वर्ड्स को देख लोगे तो आर्टिकल आप स्मूथली पढ़ते जाओगे। और एक लाइक और एक शेयर ज़रूर से दें क्लास को, अगर ये क्लास आपकी तैयारी में आपकी मदद करती है इंग्लिश की। और उसी के साथ में
जिन प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स ने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है, वाई टी ऐप को डाउनलोड करो, आपकी अपनी ऐप है। फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक रखा है इसी वीडियो के नीचे। ऐप पे आपको मिलेंगे courses for writing, SSC and banking. Writing course में डिस्क्रिप्टिव लिखना सीखते हो, यूपीएससी या किसी भी एग्जाम के लिए essay, summary, report, précis. Almost sixty to eighty hours का कोर्स है। अच्छे ढंग से करोगे तो इंडिपेंडेंटली राइट करना सीख जाओगे इन इंग्लिश। ये कोड लग रहा है, इसको लगा करके आप फायदा ले सकते हैं आज मिडनाइट तक 475 में। अभी इसका प्राइस बढ़ने वाले हैं नेक्स्ट मंथ से, उससे पहले फ़ायदा जरूर से लें। बैंकिंग कोर्स के अंदर आपको पूरा बैंकिंग का सिलेबस, क्लरिकल और पीओ, प्रीलिम्स और मेंस का प्लेंटी ऑफ प्रैक्टिस सेशंस के साथ में कवर करवाया जाता है। तो सही अप्रोच देख करके कैसे मार्क्स को बूस्ट करना है ये बैंकिंग कोर्स में सीख सकते हैं। इसी तरीके से एसएससी के कोर्स में एसएससी के सभी एग्जाम्स का प्रीलिम्स और मेंस आपको तैयार करवाया जाता है। एक एक वैरायटी के क्वेश्चन को डिटेल्ड अप्रोच के साथ में करना सिखाया जाता है। कोर्सेज से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, ये टीम का नंबर है, आप इस पर व्हाट्सअप करके टीम से बात कर सकते हैं। ऐप का लिंक इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में रखा हुआ है।
चलिए वोकैब शीट आज की पांच वर्ड्स अपने पास।
इंट्रोस्पेक्ट ऑलरेडी आप देख चुके हो, किसी चीज़ के अंदर घुस के स्पेक्ट करना, इनफैक्ट अपने अंदर घुस के ही अपने आप को देखना, अपने गिरेबान में झांकना इंट्रोस्पेक्ट कहलाता है। ये वर्ब है इंट्रोस्पेक्ट, देखने की बात करेगा, प्रक्रिया की जो है काम की बात करेगा, और इस पूरी प्रोसेस को बोलते हैं इंट्रोस्पेक्शन या सेल्फ एग्जामिनेशन। ये एक नाउन है, तो ये वर्ड आर्टिकल में आप देखेंगे। Each country needs to introspect on its actions before blaming others for the problem of climate change. Her country को ज़रूरत है गिरबान में झांकने की, इंट्रोस्पेक्ट करने की, सेल्फ एनालाइज करने की, अपने खुद के एक्शंस या हरकतों को, इससे पहले कि वो ब्लेम करे दूसरों को क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम के लिए। इंट्रोस्पेक्ट और रिफ्लेक्ट एक ही बात है, दोनों के बाद में ऑन लगा के आप बताते हैं जब भी किसी चीज़ के अंदर आप देखते हैं, है ना, इंट्रोस्पेक्ट ऑन या रिफ्लेक्ट ऑन। चलिए नेक्स्ट वर्ड है अपने पास स्कॉर्चिंग। देखिए स्कॉर्चिंग का मतलब है ऐसी चीज़ जो या तो बहुत गर्म हो रियल में, जैसे कोई गर्म सरफेस है, आपकी गाड़ी की सीट है, है ना, आपकी बाइक की, एक्टिवा की, गर्मी के अंदर उस सीट पे आप बैठोगे तो आपको लगेगा बहुत गर्म है। हर गर्म चीज़ को स्कॉर्चिंग बोलते हैं। और एक हर ऐसी चीज़ को स्कॉर्चिंग बोलते हैं जो बहुत क्रिटिकल हो, जो अंदर से जलाने वाली हो। तो चाहे बॉडी को बाहर से जलाए, चाहे मन को अंदर से जलाए, दोनों ही तरीके से स्कॉर्चिंग वर्ड को यूज़ किया जा सकता है। आगे बात समझ में। The comedian was famous for scorching satire in his jokes. Comedian बहुत ही लोकप्रिय था, फेमस था, मशहूर था, बहुत ही स्कॉर्चिंग सटायर के लिए, ऐसे व्यंग के लिए जो स्कॉर्चिंग हो, जो एक्सट्रीमली क्रिटिकल हो, जलाने वाला हो, और कहाँ पे, अपने जोक्स में, अपने चुटकुलों में। स्कॉर्चिंग को सीरिंग भी बोलते हैं, सीरिंग। आज सीरिंग नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे, दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है, स्कॉर्चिंग और सीरिंग। चलिए नेक्स्ट वर्ड है अनफाउंडेड, और देखते ही समझ में आ रहा होगा ये वर्ड आपको, जिसका कोई फाउंडेशन ना हो, जिसका कोई आधार ना हो, जो बेसलेस हो, जो मेजरली जो है प्राइमरीली फॉल्स हो, है ना, जिसको वेरीफाई ना किया जा सकता हो, उसको बोलते हैं अनफाउंडेड। किसी ने किसी के बारे में कोई बात कर दी लेकिन कोई प्रूफ नहीं दिया, तो वो बात मोस्टली बेसलेस या अनफाउंडेड है, बिना फाउंडेशन या आधार की है। According to the Russian government, according to the Russian government all accusations on its military are unfounded. Russia की सरकार के हिसाब से सारे आरोप इसकी मिलिट्री पे अनफाउंडेड हैं, बेसलेस हैं। रशिया कहता है हमने तो कोई हमला वमला किया ही नहीं यूक्रेन पे, हम तो अपना खुद का डिफेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। चलिए वर्ड आर्टिकल में आएगा। नेक्स्ट वर्ड अपने पास रेप्यूडिएट, नया वर्ड है, हिंदी में इसका मतलब होता है मुंह मोड़ लेना, किसी चीज़ से, किसी आदमी से, किसी ख्याल से, किसी जिम्मेदारी से। To turn one's back on something या refuse to acknowledge something. The government is criticised for repudiating its responsibility of generating employment for the youth. सरकार को क्रिटिसाइज किया जाता है, भारत सरकार को बहुत बार, कि वो रेप्यूडिएट कर रही है, वो अपना मुंह मोड़ रही, मोड़ रही है उस रिस्पॉन्सिबिलिटी से, उस वादे से या उस जिम्मेदारी से जो है रोजगार को जनरेट करने की यूथ के लिए, युवा के लिए। तो रेप्यूडिएट यानी मुंह मोड़ना, आम बोलचाल की भाषा में वर्ड अपने यूज़ करते हैं ना, मुंह मोड़ना, अंग्रेजी में रेप्यूडिएट बोलते हैं इसको। जितना हो सके यूज़ करो, बोला करो इसको, रेप्यूडिएट, ठीक है।
डिसऑन या अबेंडन भी इसके सिनोनिम्स हैं, वर्ड आर्टिकल में आ जाएगा आज। लास्ट वर्ड है रेमिडिएट। ये वर्ड दो वर्ड से मिलकर बना है, एक वर्ड है रेमेडी और एक वर्ड है मीडिएट। रेमेडी क्या होती है? किसी चीज़ का इलाज, क्योर। जैसे बीमारी है उसकी दवा होगी, उसकी रेमेडी। और मीडिएट का मतलब होता है बीच बचाव करना, किसी मामले के बीच में पड़ के उसको सही करवाना, मीडिएट करना। मीडिएटर आपने सुना होगा ना, बीच बचाव पड़ के जो मामले को सुलझाता है। अगर इन दोनों को जोड़ दें तो रेमिडिएट का मतलब ये हो गया किसी खराब चीज़ के बीच में पड़ के उसको रिपेयर या फिक्स करना। आई बात समझ में? अगर आप बहुत मोटे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा फैट आपकी बॉडी में, और आप अनहेल्दी फील करते हैं, अगर आपको डॉक्टर बोले कि भैया आज से ये खाना है और ये ये काम करना है, ऐसे ऐसे एक्सरसाइज करनी है, तो डॉक्टर आपके मोटापे को रेमिडिएट कर रहा है। समझ पा रहे हो? रिपेयर या फिक्स करने की कोशिश कर रहा है जो चीज़ें गलत आप कर चुके हो। चलिए इस वर्ड को यूज़ करके देखो। Laws on dowry and domestic violence remediate the harmful practices and abuses faced by married women. जो कानून है डॉरी और डोमेस्टिक वायलेंस पे, जो कानून है दहेज और घरेलू हिंसा पे, ये रेमिडिएट करते हैं, ये सही करने की कोशिश करते हैं, फिक्स करते हैं उन खराब प्रथाओं को और अब्यूसेस को, उन टॉर्चर्स को जो फेस किया जाता है शादीशुदा औरतों के द्वारा, मैरिड वीमेन की तरह जो है द्वारा। आगे बात समझ में, रेमिडिएट करते हैं इन प्रैक्टिसेस को, इन हार्मफुल जो है प्रथाओं को सही करने की कोशिश करते हैं। चलिए वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। अब आ जाओ एक आर्टिकल पे, अपनी समरी ले लो किस बारे में आर्टिकल लिखा हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि दुनिया में 160 कंट्रीज़ में से इंडिया को 8 स्पॉट दिया है अमेरिका की एक रिपोर्ट ने, और इसका मतलब ये है कि भारत में सबसे ज़्यादा चांसेस में 8वां नंबर है। दुनिया में 8वें स्पॉट पे है भारत, कि यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी है जिनोसाइड होने की, रिलीजियस जो है लाइंस पे लोगों की मास किलिंग्स होने की। ये जो है ना 8वां जो रैंक है ये हर बार ऐसा ही रहता है, कभी थर्ड रैंक पे डाल देती है इंडिया को ये रिपोर्ट, कभी सेकंड पे भी डाल देती है। इस रिपोर्ट में फर्स्ट रैंक पे आपको मिलेगा अपना पुराना दोस्त पाकिस्तान। पाकिस्तान इस रिपोर्ट को हमेशा टॉप करता है। दुनिया में अगर कहीं जेनोसाइड हो सकती है तो इस रिपोर्ट के हिसाब से पाकिस्तान में लगभग 17% चांसेज है होने के। चलिए अब इस रिपोर्ट के आने के बाद भारत सरकार हर बार इसको काउंटर करती है, इस बार भी काउंटर किया है। और हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि काउंटर तो ठीक है, कर ही देना चाहिए, क्योंकि ये रिपोर्ट बहुत बढ़ा चढ़ा के चीज़ों को बता रही है। मैं भी आपको दिखाऊंगा इस रिपोर्ट को, ऑनलाइन अभी चेक करते हैं कहाँ पे इसको लगता है कि भारत में रिलीजियस फ्रीडम नहीं है। लेकिन हमारा आर्टिकल ये भी कह रहा है कि अपना गिरमान भी झांको साथ साथ, कुछ अच्छा करने की कोशिश करो इंट्रोस्पेक्ट करके, ताकि इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म बंद हो इस एरिया में जहाँ पे इंडिया को बार बार फेस करना पड़ता है। आज की टोन है सजेस्टिंग और कंसर्न्ड, थोड़ा सा कंसर्न्ड है इंडिया की ग्लोबल इमेज को लेकर के, और सजेस्टिंग है सरकार को सजेस्ट कर रहा है क्या कर सकती है। चलिए शुरू करते हैं आर्टिकल को। ये रिपोर्ट आपको इंटरनेट पे मिल जाएगी, आप जाके सर्च करोगे।
अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट जो है ना, इसका नाम है अर्ली वार्निंग प्रोजेक्ट। ये पहले से ही अर्ली वार्निंग देता है कि दुनिया में कहाँ क्या हो सकता है। तो इसमें अगर आप इंडिया को सर्च करोगे ना, तो इंडिया में जीनोसाइड का जो पूरा मामला है वो मामला नक्सलाइट मूवमेंट से इन्होंने जोड़ के रखा है। देख पा रहे हो, नक्सलाइट माओइस्ट रिबेल्स जो कि भारत सरकार के खिलाफ जेनोसाइड करने का काम कर रहे हैं। तो नक्सलाइट मूवमेंट का बहुत बड़ा स्थान है, बहुत बड़ा रैंक है इस रिपोर्ट में भारत में आठवां जो है प्लेस पाने पे। चलिए, ये बात शायद इस आर्टिकल में भी नहीं बताई गई, लेकिन मैं तो पर्सनली सर्च करके आपको बता रहा हूँ कि क्यों इस रिपोर्ट में इंडिया को इतना ख़राब जगह हर बार मिलती है। सूडान मिलेगा इसमें आपको, इराक मिलेगा, है ना, सब ऐसी टेढ़ी मेढ़ी कंट्रीज आपको इंडिया के साथ मिल, जो है आ, मिलेंगी। चलिए शुरू करते हैं। कह रहा है जी, there was little surprise about the manner in which the government reacted to the US State Department's report on India and other countries dealing with religious freedoms. कह रहे जी बहुत ही ना के बराबर सरप्राइज है, लिटिल सरप्राइज है। लिटिल वर्ड अगर बिना किसी आर्टिकल के आ जाए, अ लिटिल द लिटिल ना लिखा हो, तो लिटिल का मतलब होता है ना के बराबर, क्लोज टू नथिंग। कह रहे जी हमें बिल्कुल भी अचंभा नहीं है, ना के बराबर ही सरप्राइज हो रहा है उस मैनर या तरीके के बारे में जिसके अंदर या इन विच गवर्नमेंट ने, भारत की सरकार ने रिएक्ट टू किया, रिस्पॉन्ड टू किया, अपनी प्रतिक्रिया को दिया। और किसको दिया भाई, टू लगा के बता रहे, अमेरिका की होम मिनिस्ट्री की रिपोर्ट को या स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट को। और ये रिपोर्ट है इंडिया और दूसरी कंट्रीज पे, अदर कंट्रीज पे। और क्या करती है ये, ये डील विद करने वाली है, निपटने वाली है या बात करने वाली है रिलीजियस फ्रीडम्स की, धार्मिक आज़ादियों की। आगे बात समझ में? तो रिपोर्ट हर साल आती है, हमें अच्छे से पता है भारत सरकार का क्या इसके सामने रिएक्शन होता है। तो there is little surprise about the manner in which the G O I या government of India reacted to the report. Surprise आपका सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट नंबर वन, वर्ब है इसकी वॉज, देर से क्लोज शुरू हुआ है इसलिए सब्जेक्ट को वर्ब के बाद में रखा गया है। देर जब भी क्लोज की शुरुआत में आ जाए वो वर्ब को इमीडिएटली अपने बाद ले लेगा और सब्जेक्ट जो है वर्ब के बाद रखा होगा। अब ध्यान ये रहना कि ये जो वर्ब है ना, ये देर के हिसाब से नहीं आई, ये आई है इस सरप्राइज नाम के नाउन के हिसाब से। अगर सरप्राइजेज होता तो वॉज की जगह पे या वर लगाना पड़ता, ठीक है। तो देर से कोई कनेक्शन नहीं है वर्ब का, वॉज लगे वर लगे जो लगे लगे। दूसरा सब्जेक्ट है आपका गवर्नमेंट, इसकी वर्ब है रिएक्टेड। रिएक्ट और रिस्पॉन्ड दोनों का मतलब होता है प्रतिक्रिया देना, और टू लगा के बताते हैं जिस चीज़ के सामने प्रतिक्रिया दे रहे हैं आप। आगे बात समझ में, टू प्रेपोजिशन फिक्स्ड है रिएक्ट और रिस्पॉन्ड दोनों वर्ब्स के साथ। चलिए और आगे बढ़ते हैं, क्या लिखा है इस रिपोर्ट में। कह रहे the report which was released by the US Secretary of State Antony, Antony Blinken list a number of incidents of concern over the continued targeting of religious minorities. कह रहे जी जो रिपोर्ट है जो कि रिलीज़ की गई थी अमेरिका के यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के द्वारा, कहने को बोल दो इनके जो है फॉरेन मिनिस्टर है, ऐसा बोल दो, है ना, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर। कह रहे ये जो रिपोर्ट है जिसको जारी किया गया है अमेरिका के विदेश मंत्री के द्वारा, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के द्वारा, जिनका नाम है एंथनी ब्लिंकन। कह रहा है ये लिस्ट करती है एक नंबर ऑफ इंसिडेंट्स को, बहुत सारी घटनाओं को जो है कंसर्न की, चिंताओं की, और किस चीज़ के ऊपर, लगातार होने वाली टारगेटिंग के ऊपर रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की, धार्मिक माइनॉरिटीज़ की, माइनॉरिटी समझते हैं ना, जिन लोगों का रिलीजन में जिनके नंबर्स कम है, जिनके रिलीजन के हिसाब से जो है संख्या कम है, माइनॉरिटीज़ है। चलिए रिपोर्ट की वर्ब है लिस्ट, रिपोर्ट लिस्ट करती है, विच आया रिपोर्ट के लिए, विच की वर्ब है वॉज, वॉज रिलीज्ड। और आगे बढ़े, आगे कह रहा है जी it also documents hate speech by leaders across the country. कह रहा है ये रिपोर्ट हेट स्पीचेस को भी डॉक्यूमेंट करती है, जो अब जहर भरे भाषण देते हैं हमारे नेता पूरे देश में, उनका भी एक एक करके डॉक्यूमेंट बनाती है, लिस्ट बनाती है। Which includes members of the BJP, जो शामिल करती है मेंबर्स को रूलिंग भारतीय जनता पार्टी के, बीजेपी के। इट की वर्ब है डॉक्यूमेंट्स, विच की वर्ब है, विच की वर्ब है इंक्लूड्स। चलिए कह रहे जी the report was followed by a briefing by a senior official who said that according to the US Holocaust Museum, which tracks majoritarian trends, India is ranked 8th among 162 countries on the risk of a mass killing, a serious allegation. कह रहे जी जो रिपोर्ट है ये फॉलोड बाय हुई। फॉलो बाय करने का मतलब क्या होता है? इस रिपोर्ट को फॉलो किया गया किसी दूसरी चीज़ के द्वारा, मतलब ये रिपोर्ट पहले आई और कोई चीज़ इसके बाद में आई। आ रही बात समझ में? The report was followed by, report को फॉलो करवाया गया, रिपोर्ट के बाद में ये दूसरा काम हुआ। और क्या हुआ भाई, इसके बाद हुई एक ब्रीफिंग, एक प्रेस स्टेटमेंट। ब्रीफिंग क्या होती है? कोई आदमी आता है प्रेस के सामने, कैमरास के सामने कुछ बोलता है और फिर चला जाता है। तो ऐसे एक स्टेटमेंट सा, अपडेट सा दिया गया इस रिपोर्ट के बिल्कुल बाद, अमेरिका के एक सीनियर ऑफिशियल के द्वारा, एक बड़े अधिकारी के द्वारा, जिसने ऐसा कहा, हु सेड that, वो ये कि अमेरिका के हॉलोकॉस्ट म्यूजियम की अगर बात मान लें according to the this museum, तो होगा क्या? कह रहा है ये वही म्यूजियम है जो ट्रैक करता है दुनिया भर में मेजोरिटेरियन ट्रेंड्स को, कि मेजोरिटी क्या कर रही है, माइनॉरिटी को कितना दबाने की कोशिश कर रही है। कह रहा है इस म्यूजियम के हिसाब से ना इंडिया जो है वो आठवें स्पॉट पे है, इंडिया इज रैंक्ड एट्थ, और किसमें एक सौ बासठ कंट्रीज में जो रिस्क पे है मास किलिंग के, जो रिस्क पे है जिनोसाइड के। कह रहे ये, ये वो चीज़ है अपने आप में एक सीरियस एलिगेशन है, बहुत ही गंभीर आरोप है भारत पे।
आगे बात समझ में, यहाँ से लेकर के यहाँ तक लंबा सेंटेंस है, एक बार रिपीट करूँगा फिर स्ट्रक्चर देख लो। रिपोर्ट के बिल्कुल बाद में आई एक प्रेस क्लिपिंग, एक ब्रीफिंग जो आई एक सीनियर ऑफिशियल के द्वारा, जिसने ये कह दिया कि अमेरिका का एक म्यूजियम है जिसका नाम है यूएस हॉलोकॉस्ट म्यूजियम। इस म्यूजियम जो कि खुद ही मेजोरिटेरियन ट्रेंड्स को देखता है, वो ये देखता है कि ब्राज़ील में, बेलारूस में, इटली में, भारत में मेजोरिटी कैसे बिहेव कर रही है माइनॉरिटी के साथ, वो ट्रेंड कैसा बना रही है। कह रहा है ये जो म्यूजियम है ना, अगर इसके हिसाब से देखें तो भारत का आठवां स्पॉट है, आठवां रैंक है एक सौ बासठ कंट्रीज़ में, और ये रैंक है उस रिस्क पे जो है मास किलिंग का, बड़े स्केल पे हत्याओं का। और ये चीज़ जो है कॉमा लगा के बता रहा है, अपने आप में एक सीरियस एलिगेशन है। चलिए, रिपोर्ट की वर्ब है वॉज फॉलोड, ब्रीफिंग आप ऑलरेडी देख चुके हैं। हु आया है ऑफिशियल के लिए, इसकी वर्ब है सेड, विच की वर्ब है ट्रैक्स, विच आया है हॉलोकॉस्ट म्यूजियम के लिए। इंडिया की वर्ब है इज रैंक्ड। आगे कह रहा है जी, a ministry of external affairs और M E A spokesperson said the report was based on misinformation and flawed understanding and that the officials commentary was motivated and biased. कह रहा है अगर एम ई ए मिनिस्ट्री के एक स्पोक्स पर्सन की बात करें तो उसने ये कहा, जयशंकर साहब की मिनिस्ट्री के, हमारी विदेश मंत्री की मिनिस्ट्री के एक आदमी ने ये कहा इस रिपोर्ट के सामने कि ये जो रिपोर्ट है ना, ये बेस्ड है मिस इंफॉर्मेशन पे और फ्लॉड अंडरस्टैंडिंग पे। ये रिपोर्ट बेस्ड है गलत तथ्यों पे और ख़राब तरीके की समझ पे। और किस पे? और दे डैट वो ये कि इंडिया की जो ऑफिशियल कमेंट्री है इस रिपोर्ट के बाद में जो ऑफिशियल ने छोटा सा ब्रीफिंग दिया वो मोटिवेटेड था और बायस था, वो कोई मकसद रखने वाला था और इंडिया के लिए, इंडिया के खिलाफ था, है ना, बायस या डिस्क्रिमिनेटरी था। तो हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने ये बोला रिपोर्ट गलत है, गलत फैक्ट्स पे बनाई गई है, फैक्ट्स है ही नहीं इसमें, फ्लॉड अंडरस्टैंडिंग है, भारत की अंडरस्टैंडिंग नहीं है इस रिपोर्ट बनाने वाले को, और जो ऑफिशियल जो, जो भी कमेंट्री कर रहा है वो बहुत ही मोटिवेटेड है, उसके कोई हिडन ऑब्जेक्टिव है हमारी जो है क्रिटिसिज्म करने के लिए। चलिए, स्पोक्स पर्सन की वो है सेड, रिपोर्ट की वो है वॉज बेस्ड, फ्लॉड मतलब गलत, फॉल्टी, डिफेक्टिव, इम्परफेक्ट को बोलते हैं फ्लॉड, जो बिल्कुल सही ना हो, है ना, कुछ ना कुछ डिफेक्ट रखता हो। कमेंट्री की वर्ब है वॉज। कह रहा है the rejection of the report is in line with India's past reaction as both the US Commission on International Religious Freedom और U S I R, U S C I R F as well as the US State Department report that bases itself on the USCIRF recommendations have been increasingly critical of India. लंबा सेंटेंस लेकिन बहुत आसान है और इसमें मिलेगी एक एरर। एरर पकड़ो पहले, तब तक मैं सेंटेंस पकड़वाता हूँ आपको, है ना।
कह रहा है जो रिजेक्शन है इस रिपोर्ट का वो इज है इन लाइन विद या अकॉर्डिंग टू, अलाइंड विद है, अकॉर्डिंग टू है, और किसके, इंडिया की पास्ट रिएक्शन के, पास्ट में इंडिया ने कैसे रिएक्ट किया है उस चीज़ के। कह रहा है क्योंकि एज, कह रहा है क्योंकि एज दोनों ही बोथ, और कौन कौन भाई, पहला तो U S C I R F नाम की ये एजेंसी, अमेरिका की ये कमीशन, कह रहा है, और साथ ही साथ अमेरिका का स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट्स, अमेरिका के, अ, फॉरेन मिनिस्ट्री की रिपोर्ट्स जो बेस करती है खुद को, जो अपने आप को आधारित करती है, और किस पे, इसी U S C I R F की रिकमेंडेशन पे। कह रहे इन दोनों ने, इस U S C I R F ने और अमेरिका के स्टेट रिपोर्ट ने, कह रहे दोनों ही जो है ना वो हैव बीन रहे हैं लगातार बढ़ते हुए तौर पे इंक्रीजिंगली क्रिटिकल यानी आलोचक भारत के या इंडिया के। आगे बात समझ में? तो ये जो रिजेक्शन है ना ये बिल्कुल पास्ट रिएक्शन की तरह ही है, पहली बार नहीं है इंडिया को इस मामले पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है। U S C I R F और अमेरिका का स्टेट डिपार्टमेंट हर साल ऐसी रिपोर्ट छापते हैं जिसमें इंडिया को क्रिटिसाइज करते हैं, तो इंडिया हर साल अपना रिजेक्शन देता ही रहता है, ऐसी रिपोर्ट्स को मानने से मना करता ही रहता है। रिजेक्शन की वर्ब है, रिजेक्शन की वर्ब है इस। इन लाइन विद का मतलब होता है अलाइंड विद होना या अकॉर्डिंग टू होना, किसी चीज़ के हिसाब से होना। आपकी आशाएं हैं यूपीएससी पास करने की, एसएससी में इंस्पेक्टर बनने की, बैंक में एसबीआई में पीओ बनने की, और आप पढ़ाई करते हो एमटीएस जितनी भी नहीं, बैंक के क्लर्क जितनी भी नहीं, तो मैं बोल सकता हूँ आपकी आशाएं, आपके ड्रीम्स, आपकी पढ़ाई और एफर्ट्स के इन लाइन विद नहीं है, दोनों एक दूसरे के हिसाब से नहीं है। समझ पा रहे हो ना? बनना तो बैंक पीओ एसबीआई में और चलाते आप सारा दिन रील्स हो, तो मैं बोल सकता हूँ ना भाई दोनों चीज़ें आपस में इन लाइन विद नहीं है, एक दूसरे के हिसाब से नहीं चल रही। ये जो मैं एग्जांपल्स दे रहा हूँ ये इसलिए दे रहा हूँ ताकि इन वर्ड्स को, फ्रेजेस को आप अपनी ज़िंदगी में रूटीन लाइफ का पार्ट बना सको। जब पार्ट बन जाएगा तो अलग से इनको वोकैब का समझ गए ना, एक घंटा बैठ के याद नहीं करनी पड़ेगी, आपको ऑलरेडी आता होगा। U S C I R F और इन दोनों की रिपोर्ट, इन, स्टेट डिपार्टमेंट रिपोर्ट, इन दोनों की वर्ब है हैव बिन, दैट आया इस, इसके लिए डिपार्टमेंट के लिए, दैट की वर्ब है बेसिस। चलिए सेंटेंस में एरर समझ में आई? क्लासिक एरर है इसमें। क्लासिक का मतलब है मतलब एसएससी बैंक वाले भी पूछ पूछ के थक गए, ऐसी एरर्स हर साल आती है। देखो ये एरर है बोथ और एंड की। बोथ के साथ में जब दो चीज़ों को मिलाया जाता है तो एंड लगा के मिलाया जाता है, ना कि एज वेल एज। तो बोलचाल की इंग्लिश में तो लग जाता है as well as, both he as well as she, है ना, both he as well as she. लेकिन अगर लिखने की बात हो, टेक्निकल इंग्लिश की बात हो, तो बोथ ही एंड शी, तो both U S C R F and U S department reports as well as बोलने के हिसाब से सही है, टेक्निकली यहाँ पे एंड आना चाहिए, ठीक है। तो बोथ और एंड का जोड़ा एक साथ में चलता है। बढ़े आगे, इंक्रीजिंगली मतलब लगातार बढ़ते हुए तौर पे या प्रोग्रेसिवली। कह रहा है they have noted that senior US officials have repeatedly encouraged New Delhi to condemn religious violence and hate speech. कह रहे हैं इन दोनों ही रिपोर्ट्स में ये नोट किया गया है, यूएससीआरएफ की बात करो या अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट रिपोर्ट की बात करो, इनमें ये नोट किया गया है कि सीनियर यूएस के जो ऑफिशियल्स हैं, बड़े-बड़े अधिकारी हैं, उन्होंने बार-बार एनकरेज किया है, मोटिवेट किया है नई दिल्ली को कि वो रिलीजियस वायलेंस को कंडेम करे, कहीं भी धार्मिक दंगे हों तो उनकी आलोचना करे, और कह रहा है हेट स्पीच को भी कंडेम करे, गलत बातों को, जहर भरे स्पीच को भी जो है क्रिटिसाइज करे। और कैसे? इंडिकेट करते हुए, indicating that they have not been successful, ये इंडिकेट करते हुए कि ये लोग सक्सेसफुल रहे नहीं हैं, भारत में रिलीजियस वायलेंस को कंडेम किया नहीं जाता, भारत सरकार बचती है, कहीं भी धार्मिक जो है दंगे होते हैं तो मेजोरिटी के खिलाफ कंडेमनेशन नहीं करती। दे की वर्ब है हैव नोटेड, ऑफिशियल्स की वर्ब है हैव एनकरेज्ड, दे की वर्ब है हैव नॉट बीन, दे आया ऑफिशियल्स के लिए। कंडेम करना, क्रिटिसाइज करना एक ही बात है। बढ़े आगे, कह रहे to this the MEA has said that it values its US partnership and have frank exchanges. कह रहा है इस चीज़ के लिए, इस पूरे मामले के लिए कि अमेरिका से आपको क्या दबाव आता है कि आप ऐसा बोलो ऐसा बोलो, कह रहा है हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि ये वैल्यू करती है, ये बहुत ही वैल्यू देती है अपनी यूएस की पार्टनरशिप को, यूएस में अपनी जो है, अ, हिस्सेदारी को, भागीदारी को, और रखती है, हैव करती है फ्रैंक एक्सचेंजेस को, बहुत ही दोस्ती भरे, अ, सजेशंस या डायलॉग्स को। एक्सचेंज क्या होता है, मैंने आपको कुछ बोला, आपने मुझे कुछ बोला, तो ये एक्सचेंज हो रहा है, अपना कम्युनिकेशन हो रहा है। फ्रैंक का मतलब होता है फुल ऑफ फ्रेंडशिप या दोस्ताना भरा। तो इसने यही बोला कि हमारी पार्टनरशिप को हम वैल्यू करते हैं और अमेरिका और हम आपस में फ्रैंक एक्सचेंजेस रखते हैं, वो भी हमें कुछ बताते हैं, हम भी उन्हें बोलते हैं। तो ये दोस्ती भरी बातें हैं, इसमें कुछ ज़्यादा, अ, प्रेशराइजेशन की बात नहीं है। चलिए, एम ई ए की वर्ब है हैज सेड, इट की वर्ब है, इट की वर्ब है वैल्यूज़, ठीक है। यहाँ पे हैव जो है ना, ये इट की वर्ब नहीं है, क्योंकि इट तो सिंगुलर होता है, अगर उसके हिसाब से लिखना चाहिए तो यहाँ पे हैज आएगा। हैव जो एक्चुअली लगा है ना, ये एम ई ए ने अपनी डायलॉग में बीच में, आ, ऐसा लिखना चाहिए था, both the countries and both the countries have frank exchanges. Exchange तो तभी होंगे ना जब मैं आपसे कुछ बोलूँगा, आप मुझे कुछ बोलोगे, तो दोनों कंट्रीज एक्सचेंज करेंगी, एक कंट्री नहीं कर सकती। तो यहाँ पे हैव तो सही है, लेकिन बोथ द कंट्रीज जो इसका सब्जेक्ट है वो आगे लगाना ये भूल गए, क्योंकि ये स्टेटमेंट है तो जैसी बोली गई है वैसी लिख दी गई है, है ना। चलिए आ जाओ नेक्स्ट पैराग्राफ पे। अब यहाँ बताएगा कि इस रिपोर्ट के बाद भारत सरकार क्या करने वाली है और क्या करना चाहिए। कह रहा है while the government's reaction is stern, it is by no means as harsh as its response to a similar report last June, where the MEA had accused the US government of catering to vote bank politics. कह रहे जहां भारत सरकार का जो रिएक्शन है, जो रिस्पॉन्स है, वो बड़ा स्टर्न है, बड़ा हार्श है, बड़ा ही कड़ा है, रिगरस है। कह रहे फिर भी ये इट इज़ है बिल्कुल भी नहीं, बाय नो मीन्स बिल्कुल भी नहीं उतना हार्श, एज हार्श एज जितना कि इसका रिस्पॉन्स था, इसकी प्रतिक्रिया थी, और किस चीज़ के सामने भाई टू लगा के बता रहा है, एक ऐसी ही रिपोर्ट के सामने जो पिछली जून में आई थी।
कह रहे जब पिछली जून में रिपोर्ट आई थी तब जो हमारा रिएक्शन था उसके सामने इस बार हमारा रिएक्शन बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है ना उसके सामने, चाहे आप उसको कैसा भी बोल दो। कह रहे ये वही रिपोर्ट है जहाँ पे एमईए ने, हमारी फॉरेन मिनिस्ट्री ने अक्यूज़ कर दिया था भारत जो है यूएस की गवर्नमेंट को, और किस चीज़ के लिए आरोप लगाया था कि वो केटर टू कर रही है, वो अपीज़ कर रही है, लुभाने का काम कर रही है वोट बैंक पॉलिटिक्स को, अमेरिका की वोट बैंक की राजनीति को। आई बात समझ में? तो ये पिछली बार हमने ऐसा ऐसा यूएस को सीधे ही जो है बोल दिया था उसके मुंह पे, तो इस बार तो हमने बड़ा ही अच्छा सा रिस्पॉन्स दिया, ज़्यादा कुछ कहा नहीं है। स्टर्न आपको लग सकता है देखने में, लेकिन पिछले के मुकाबले में बड़ा ही आराम नरम सा रिस्पॉन्स है ये। रिएक्शन की वर्ब है इस, इट की वर्ब है, इट की वर्ब है इस। बाय नो मीन्स मतलब नॉट एट ऑल या बिल्कुल भी नहीं। स्टर्न मतलब कड़ा, harsh, rigorous, strict, severe. M A की वर्ब है हैड अक्यूज्ड, पिछले साल ये काम हो चुका था। अक्यूज वर्ब अपने साथ हमेशा ऑफ प्रेपोजिशन लेती है, जिस भी चीज़ के लिए आप किसी को अक्यूज कर रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं। तो M E accused government of catering. Cater करने का मतलब होता है किसी की सेवा करना या किसी मामले को साधने की कोशिश करना। तो वोट बैंक पॉलिटिक्स की सेवा हो रही थी या वोट बैंक पॉलिटिक्स को साधने का काम किया जा रहा था। चलिए आगे बढ़ेंगे। एज आर्श हैज़, इस पे एक ग्रामर कॉन्सेप्ट बनता है, फटाफट से इसको देख लो। देखो ये जो स्ट्रक्चर है ना, एज और फिर एक और एज और बीच में एक एडजेक्टिव या बीच में एक एडवर्ब, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं सिमिली, और ये दो चीज़ों को कंपेयर करने के लिए की जाती है। मैं उतना ही लंबा हूँ जितना कि अमिताभ बच्चन। अगर मैं ऐसा बोलना चाहूँ I am as tall as Amitabh Bachchan is, तो ये as tall as, as beautiful as, as good as, है ना, तो ये सिर्फ कंपैरिजन के लिए यूज़ होते हैं, एज एज बीच में एडजेक्टिव या एडवर्ब। आपको दो चीज़ें समझनी है। पहली चीज़ तो ये जो भी बीच में लगेगा एडजेक्टिव या एडवर्ब उसकी पॉजिटिव डिग्री आएगी, उसकी कभी भी कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री नहीं लगेगी। दूसरी चीज़ ये समझनी है, एडजेक्टिव तब लगेगा जब सेंटेंस में कोई एक्शन ना हो, या यूं कह दें कि बी फैमिली की वर्ब लगी हो, is, am, are, was, were, be, being, been, main verb बन के। और एडवर्ब तब लगेगी जब सेंटेंस में कोई एक्शन हो या कोई एक्शन वर्ब दी गई हो। अब यूज़ करके दिखा देता हूँ इस कॉन्सेप्ट को। Punishment against theft should not be as harsher as punishment for homicide. Punishment जो है थेफ्ट के लिए, चोरी के लिए, फोर लगा दो यहाँ पे। पनिशमेंट जो है चोरी के लिए वो उतनी कड़ी नहीं होनी चाहिए जितनी की पनिशमेंट होती है होमिसाइड के लिए, यानी किसी के मर्डर के लिए। होमिसाइड का मतलब क्या है? मर्डर। अब मुझे बताओ ये एज हार्शर हैज, इसकी जगह क्या लगाएं? देखो पहली चीज़ तो बीच में हार्शर गलत है, पॉजिटिव डिग्री लगाओ, ठीक है। और दूसरा ये बिल्कुल सही हो जाएगा हार्श लगाते ही, क्योंकि यहाँ पे आपको बी फैमिली की बी वर्ब मिली हुई है। अगर मेन वर्ब मिलके is am are, is am are was were be being been, ये बी फैमिली की वर्ब्स हैं आठ। अगर ये मेन वर्ब बन के आ जाएं तो सेंटेंस में ये कोई एक्शन नहीं दिखाती हैं, स्टेट को दिखाती हैं, और उस केस में एडजेक्टिव बिल्कुल सही होता है। अगला वाला सेंटेंस देखोगे वहाँ पे एज आर्श एज जो है गलत होगा। An act of theft should not be punished as harsh as act of homicide.
एक चोरी का जो एक्ट है उसको पनिश नहीं किया जाना चाहिए उतना कड़ाई से, उतना सख्ती से जितना कि एक एक्ट है होमिसाइड का, जितना कि एक मामला है मर्डर का। तो मर्डर की सज़ा अलग तरीके से हो, चोरी की सज़ा अलग तरीके से हो, दोनों बराबर हार्श नहीं हो सकती। अब देखो ये एज हार्श एज ये गलत हो जाएगा इस केस में, क्योंकि यहाँ पे वर्ब आ रही है पनिश करना। अगर एक्शन प्रेजेंट है तो फिर वर्ब के लिए आप एडवर्ब लगाएंगे, और एडवर्ब क्या होती है, हार्शली। हार्श से हार्शली, समझते हैं ना, ब्यूटीफुल से ब्यूटीफुली, स्मार्ट से स्मार्टली, एल वाई लगा के मोस्ट ऑफ द वर्ड्स की जो है एडवर्ब बन जाती है, आपको पता होगा। तो एज हार्शली एज लिखूंगा इस केस में। बस मैं आपको यही सिखाना चाह रहा हूँ। कहीं भी ऐसा लिखा हो एज हार्शली एज तो ये मत बोलना सर आपने तो एज हार्श एज बताया था। वर्ब देख लेना, एक्शन वर्ब होगी तो एडवर्ब लगी होगी, अगर स्टेटिव वर्ब होगी या बी फैमिली की वर्ब होगी तो एडजेक्टिव लगा होगा। चलो अगला सेंटेंस है, सब लोग इसको सही करेंगे खुद से। Few people in the world can run, can run as quickly as Usain Bolt can. बहुत ही कम है दुनिया में जो भाग सकते हैं उतना तेजी से जितना तेजी से यूसेन बोल्ट भाग सकता है। ठीक है, एज क्विकली एज को क्या लिखोगे बस इतना ही बता दो। वर्ब आ चुकी है रन नाम की, इस वर्ब के हिसाब से ही आपको डिसीजन लेना है और जो भी एडजेक्टिव या एडवर्ब डिसीजन में लोगे उसकी पॉजिटिव डिग्री को ही यूज़ करना है। तो पॉजिटिव डिग्री लेके और सही वर्ड को यूज़ करके बताओ एज क्विकली एज को किस में बदला जाए। डालना कमेंट्स में, फिर बताते हैं आपको सही है गलत है। चलो आगे बढ़ेंगे। आगे कह रहा है जी, यहाँ तक हो गया ना। कह रहा है जी for one the report has come out just one just ahead of PM Narendra Modi's meeting with US President Joe Biden on the sidelines of the G7 summit in Japan. कह रहा है कि ये क्यों हो रहा है, पिछली बार तो बहुत ज़्यादा कड़ी प्रतिक्रिया दी थी, इस बार नहीं दी। कह रहा है जी पहला कारण तो ये है फॉर वन, ये रिपोर्ट जो है ना कम आउट हुई है, अभी बाहर आई है बिल्कुल पहले, just ahead of, ahead of का मतलब होता है बिफोर, प्रायर टू। कह रहा है ये रिपोर्ट आई है बिल्कुल पहले, अहेड ऑफ, और किसके, पीएम मोदी की उस मीटिंग के, पीएम मोदी की उस जो है कॉन्फ्रेंस के जो होने वाली है यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन के साथ में जी सेवन समिट के जापान में साइडलाइंस पे। साइडलाइन का मतलब क्या होता है, देखो साइड में जो लाइन बनी हुई है वो साइडलाइन है। भाई जी सेवन समिट में जी सेवन कंट्रीज बैठेंगी, बात करेंगी। अब इंडिया तो जी सेवन का पार्ट है नहीं, लेकिन इंडिया को हर साल स्पेशल इन्विटेशन मिलता है जी सेवन का कि आप आओ और हमें ऑब्जर्व करो हम क्या बातें कर रहे हैं। तो जी सेवन की साइडलाइन में ये बात होगी, मतलब जैसे सुबह में जी सेवन की मीटिंग हो गई, दोपहर में लंच के टाइम मोदी और जो है बाइडन आपस में मिल रहे हैं, ये होती है साइडलाइन। अरे बात समझ में, मेन जो प्रोग्राम है उसमें तो नहीं है कोई मीटिंग होने वाली, लेकिन उस प्रोग्राम के बहाने सुबह शाम में टाइम निकाल के दोनों नेता साइडलाइन में मिलेंगे, अलग से मिलेंगे। तो पहला रीज़न तो ये है दोनों आपस में मिलने वाले हैं, इसलिए ज़्यादा जो रिपोर्ट के नाम पे खून खराबा नहीं कर रहे।
अच्छा, दूसरा दूसरा क्या हुआ जी, कह रहा है as well as Mister Modi's state visit to US in June. कह रहे हैं साथ ही साथ मोदी जी की स्टेट विजिट जो होने वाली है अमेरिका में, जब अमेरिका के गेस्ट होंगे जून के अंदर, ये तो पहला रीज़न ये है, दोनों मिलने वाले हैं और इस साल दो बार मिलेंगे, इसलिए अपना मुंह जो है एक दूसरे के लिए ख़राब नहीं कर रहे हैं। रिपोर्ट आ गई, इंडिया ने बड़ी नरमी से बोल दिया कि भैया रिपोर्ट गलत है। आगे क्या हुआ, कह रहा है जी it is likely that the government does not wish to queer the pitch publicly. कह रहा है ये लाइकली है, संभावित है कि सरकार जो है भारत की नहीं चाहती है कि वो क्वेयर द पिच करे, पूरे मामले पे ख़राब करे, पूरे मामले को सेबोटाज या रूइन करे, स्पॉइल करे पब्लिकली या दुनिया के सामने। तो बस इसीलिए नहीं हो रहा है, दोनों मिलने वाले हैं तो दुनिया के सामने तमाशा नहीं करने चाह रहे हम मिलने से पहले। आगे बात समझ में, तो फॉर वन पहला रीज़न तो ये बताया है पूरे मामले का। रिपोर्ट की वर्ब है has come out, come out होना किसी चीज़ का इमर्ज होना, अहेड ऑफ यानी प्रायर टू या बिफोर। साइडलाइंस आपको बता दिया। इट की वर्ब है इस, गवर्नमेंट की वर्ब है does not wish, queer the pitch करना यानी किसी मामले को पानी फेरना, बनी बनाई बात को ख़राब कर देना, स्पॉइल कर देना, रुइन कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना। हम क्वेयर द पिच नहीं कर रहे हैं, मैच की बनी बनाई पिच को क्वेयर करके ख़राब नहीं कर रहे हैं। चलो और आगे बढ़े। कह रहे the government may also recognise that while the State Department has been searing in its criticism, it has not placed India in the list of countries of particular concern so far. अब बताएगा दूसरा रीजन क्या है। पहला रीजन तो बता दिया आपको, दोनों मिलने वाले हैं। गवर्नमेंट ने साथ ही साथ हो सकता है ये भी रिकॉग्नाइज किया हो, इस बात को भी समझा हो दैट वो ये कि जहां जो स्टेट डिपार्टमेंट है अमेरिका का, जो फॉरेन मिनिस्ट्री है, वो रही है सीरिंग, वो रही है बहुत ही जलाने वाली अपने क्रिटिसिज्म में, अपनी आलोचना में। कह रहे हैं वहीं पे इसने प्लेस नहीं करा है, रखा नहीं है इंडिया को उस लिस्ट में जो है कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न की, ऐसी कंट्रीज जहाँ पे खास चिंता यूएस को लग, लगती है, उस लिस्ट में इंडिया को नहीं डाला है। कह रहा है सो फार अभी तक। तो ये चीज़ भी भारत ने देखी होगी कि आलोचना करके रह गए, उस लिस्ट में नहीं डाला जहाँ पे पाकिस्तान को रखा गया है, जहाँ पे यमन को रखा गया है, कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न है ना, नॉर्थ कोरिया को रखा गया है। कह रहा है क्यों? कह रहा है जी as the U S C I R F has often recommended. कह रहा है कि जैसा कि ये जो यूएस की एजेंसी है बार बार रिकमेंड करती आई है कि इंडिया को डालो, इंडिया को डालो। तो ये रीज़न है दूसरा, इंडिया का नाम इस लिस्ट में नहीं डाला तो इस वजह से भी इंडिया ने नरमी से पेश आने की कोशिश की है। गवर्नमेंट की वर्ब है मे रिकॉग्नाइज, डिपार्टमेंट की वर्ब है स्टेट डिपार्टमेंट की हैज़ बीन। सीरिंग और स्कॉर्चिंग आपको बता दिया, जलाने वाला हो, चाहे वैसे गर्म हो आपकी बॉडी जला दे, या वैसे गर्म हो आपके अंदर का कलेजा जला दे, है ना, क्रिटिसिज्म को भी सीरिंग बोल सकते हैं। इट की वर्ब है हैज़ नॉट प्लेस्ड, इट आया डिपार्टमेंट के लिए, और U S C R F की वर्ब है हैज़ रिकमेंडेड, इसने बार बार रिकमेंड किया है।
कह रहे जी given the consistent reportage on religious persecution in India by the US government, however New Delhi may wish to engage with the allegations made. कह रहा है जी देखते हुए कंसिस्टेंट रिपोर्टेज को, लगातार होने वाली रिपोर्टेज को, जो है रिलीजियस प्रोसिक्यूशन को लेके, धार्मिक आधार पे, टॉर्चर को लेके, और भारत में, इन इंडिया में। और कह रहा है ये रिपोर्टेज किसके द्वारा होती है? कह रहा है देखते हुए इस रिपोर्टेज को जो होती है अमेरिका की सरकार के द्वारा। हाउएवर नई दिल्ली हो सकता है विश करे, वो चाहे, और क्या करना कि वो इंगेज विद करे, वो इन्वॉल्व हो इन सारी एलिगेशंस के साथ में, इन सारे आरोपों के साथ में। तो नई दिल्ली यूएस को बिठा के पूछे कि भाई कहाँ तुम्हें लगता है ऐसा कि इंडिया में ऐसा हो रहा है, इंगेज विद करे अमेरिका के साथ, बात करे, है ना। कह रहा और क्या करे, and come out with its own report on the state of religious freedom in the country to counter it. और इंडिया कम आउट करे, हो सकता है इंडिया चाहे कि वो इमर्ज करे, निकल करके आए अपनी खुद की रिपोर्ट लेकर के, विद इट्स ओन रिपोर्ट, जो है स्टेट ऑफ रिलीजियस फ्रीडम की, धार्मिक स्वतंत्रताओं की जो है स्टेट पे, अवस्था पे, भारत जैसी कंट्री में, ताकि रिपोर्ट को काउंटर कर सके। तो दोनों काम हो सकता है इंडिया करना चाहे, अमेरिका से बात भी करके पूछे भाई तुम्हें क्या दिख गया, और खुद की रिपोर्ट भी बनाए एक अच्छी फैक्ट्स के साथ में, जिसमें बताया जाए कि अमेरिका कैसे गलत है भारत के अंदर की, अ, माहौल को समझने में। नई दिल्ली की वर्ब है मे विश, दूसरी वर्ब है मे कम आउट। चलिए सिंपल सेंटेंस, रिपीट की जरूरत नहीं है ना, गिवन का मतलब है देखते हुए चीज को। चलिए कह रहा है जी as Mister Modi wrote in a letter to a resident of J and K, Jammu and Kashmir, the world is drawn to India because of the natural and instinctive love Indians have for diversity. कह रहा है कि जैसा कि मिस्टर मोदी ने लिखा था एक खत में, एक लेटर में, एक रेसिडेंट को जम्मू एंड कश्मीर के, जम्मू एंड कश्मीर के एक लोकल आदमी को, और क्या लिखा था खत में कि वर्ल्ड जो है ड्रॉन टू इंडिया होता है, पूरी दुनिया जो है अट्रैक्टेड होती है इंडिया की तरफ, और क्यों? बिकॉज ऑफ इस चीज़ की वजह से जो है नेचुरल और इंस्टिंक्टिव लव, जो है एक प्राकृतिक और हमारा अंदर बसा हुआ इंस्टिंक्ट्स के अंदर जो है इननेट जो है लव जो है प्यार है, और किसके लिए ये लव है? फॉर डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी के लिए, विविधता के लिए, वैरायटी के लिए। तो जैसा कि मिस्टर मोदी ने जम्मू एंड कश्मीर के एक आदमी को एक लेटर में लिखा था। अच्छा फिर होगा क्या इससे? सेंटेंस से आपने देख लिया, मोदी की वर्ब है रोट, वर्ड की वर्ब है drawn. When you are drawn to something, आप उस चीज़ की तरफ अट्रैक्टेड टू होते हैं। इंडियंस की वर्ब है हैव, डाइवर्सिटी यानी विविधता यानी वैरायटी। कह रहा हुआ ये, the government must find more comprehensive ways to repudiate any unfounded and incorrect challenges to India's reputation. कह रहे सरकार को फाइंड करना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा और ज़्यादा डिटेल्ड तरीकों को, ऐसे लेटर लिखने से कुछ नहीं होगा, है ना। कुछ और नया तरीका खोजो कि आप रेपुडिएट कर सकें, आप मुंह मोड़ सकें, आप रिजेक्ट कर सकें किसी भी बेसलेस और इनकरेक्ट चैलेंजेस को जो इंडिया की साख पे आता है, रेप्यूटेशन पे आता है। तो और तरीके से आपको ये सारा जो है ना काम करना पड़ेगा। और क्या करना पड़ेगा? And remediate in areas it is found wanting, और रेमिडिएट करना पड़ेगा, रिजॉल्व करना पड़ेगा उन एरियाज को जहाँ पे भारत सरकार पाई जाती है वांटिंग यानी कि कमतर। वांटिंग का मतलब होता है डेफिशिएंट या लैकिंग, किसी मामले में कमतर, किसी मामले में जहाँ पे कोई कमी हो अपने अंदर। तो जहाँ भी हम कमी पाई जाती है अपने अंदर, वहाँ पे अंतर अंदर खुद के झांक के देखें, इंट्रोस्पेक्ट करें, रेमिडिएट करें। आगे बात समझ में। गवर्नमेंट की वर्ब है मस्ट फाइंड, इट की वर्ब है इज फाउंड, वांटिंग मतलब किसी मामले में कम, लैकिंग या डेफिशिएंट, रेमिडिएट करना यानी बीच बचाव करना, किसी मामले को सही करने की कोशिश करना। अनफाउंडेड यानी बेसलेस, बिना फाउंडेशन का। रेप्यूडिएट आप देख चुके हैं, मुंह मोड़ना अपनी जिम्मेदारी से। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब है एक्सटेंसिव या वेरी डिटेल्ड। हैवी लेसन था आज का, काफ़ी वोकैब मिली होगी आपको। ग्रामर मैंने इसलिए ज़्यादा नहीं रखी क्योंकि फिर लेक्चर जो है एक घंटे का हो जाता है। एक ही ग्रामर कॉन्सेप्ट है, एक या दो होंगे, जिससे आपका मोटा मोटा ग्रामर का रिवीजन हो जाएगा। जल्दी से अपने क्विज पे आ जाओ। मेंस लेवल का क्विज बनाया आज। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो सबसे अच्छे से डिस्क्राइब करती है इंडिया के स्टांस को, भारत की मिनिस्ट्री के एक्सटर्नल अफेयर्स के जो है पोजीशन को, जो है पोजीशंस रिगार्डिंग अमेरिका के स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट को लेकर के। तो हमारी पोजीशन इन चारों पांचों में से क्या है? क्या हमारी पोजीशन ये है कि हम agree with the report finding करते हैं और नीड पे जो एम्फोसाइज करते हैं कि इंटरनेशनल कोऑपरेशन हो, या हम रिपोर्ट को अप्रिशिएट करते हैं लेकिन पूरे तरीके से बिलीव नहीं करते हैं कि ये इंडिया की सिचुएशन कैप्चर कर रही है, या एक्नॉलेज करते हैं या रिजेक्ट करते हैं या कंसीडर करते हैं। ठीक है, थोड़ा कोशिश करो पढ़ने की, पढ़ लोगे तो ईजी है, जिसने नहीं पढ़ा उसके लिए मेंस लेवल का क्वेश्चन है, जिसने पढ़ लिया उसके लिए प्रीलिम्स लेवल का। आंसर बहुत ईजी है, निकालो। फर्स्ट कमेंट में मैं भी आंसर डाल रहा हूँ, वहाँ से मैच कर लेना। सेकंड में आओ, according to the passage why did the Indian government react less harshly to the recent US State Department report. Passage के हिसाब से इंडियन गवर्नमेंट ने इस बार कम तो हार्शली क्यों रिएक्ट किया, क्या रीजन है हमने ज़्यादा जो सख्ती से इस रिपोर्ट को रिजेक्ट नहीं किया? तो सही रीज़न आपको बताना है, चारों रीज़न पढ़ो। फर्स्ट कमेंट में आंसर डाल रहा हूँ हिंट के साथ में, पहले खुद का दिमाग लगाओ, और कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन है, खुद से ट्राई दो इसको, है ना। कुछ लोग बोलते हैं सर आप आंसर करवा दिया करो, आंसर तो डाल रहा हूँ मैं फर्स्ट कमेंट में, अब अगर यहाँ भी बता दूंगा तो फिर आप खुद से ट्राई तो दोगे नहीं, पहले खुद देखो आप कितने पानी में हो, फिर आंसर से मैच करना।
थर्ड में पूछा है रेपुडिएट का एंटोनिम क्या होगा। एंटोनिम पूछा है, सिनोनिम नहीं पूछा है, तो एंटोनिम बता दो। डिसऑन होगा, अबैंडन होगा, एक्नॉलेज होगा या शन अवे होगा। पहले तो मीनिंग निकालो फिर एंटोनिम निकलेगा। चौथे में आपसे पूछा है कि अपनी खुद की अंदर झांक के देखने को क्या बोलते हैं। पांचवें में आपसे पूछा है कि पास्ट को रिफ्लेक्ट करने को क्या बोलते हैं। ये एक वन वर्ड था जो शायद मैंने मिस कर दिया आर्टिकल पढ़ाते हुए। पास्ट को रिफ्लेक्ट करना क्या कहलाता है, करवा चुके हैं आपको कई बार, अगर याद है तो डाल देना आंसर, नहीं है तो किसी और क्लास में करवा देंगे, है ना। फर्स्ट कमेंट पे मैंने आंसर डाल दिया है, पास्ट इवेंट्स पे रिफ्लेक्ट करने को क्या बोलते हैं। छः में पूछा जी क्वियर द पिच, इस ईडियम का क्या मीनिंग है, ऑलरेडी ईडियम आपको करवा दी गई है। सातवें में सेंटेंस इंप्रूव करना है, इंप्रूवमेंट आपको बोथ नाम के वर्ड के आसपास दिखेगी, इसके रिवॉल्व अराउंड करेगी। और सा-, आठवें के अंदर आपको एक एरर लगेगी, एरर कहाँ पे मिलेगी, यहाँ मिल सकती है इस पार्ट में, अ, ठीक है। ढूंढो एरर कहाँ है, सही करके बताओ। फर्स्ट कमेंट में आंसर रखे हैं, आउट ऑफ एट कितने मार्क्स मिले जरूर से बताएं। इस रिपोर्ट के मामले में आपकी राय क्या है कमेंट्स में लिख सकते हैं। तीन सेंटेंसेस चार सेंटेंसेस के अंदर इंग्लिश में मैं पढ़ता हूँ कमेंट्स को और किसी किसी के कमेंट को जितना हो सके रिव्यू करके एक असेसमेंट भी देता हूँ। तो लिखने से आपकी राइटिंग अच्छी होगी, साथ में आप अपने बातों को भी जो है एक्सप्रेस कर पाएंगे। Until then signing out.
Courses available हैं ऐप पे, जाके फ़ायदा ले सकते हो। टाइम रहते ही कोर्सेज का फ़ायदा लेना है, ऐसा ना हो लास्ट मोमेंट पे आकर के आप मैसेज करें सर पंद्रह दिन रह गए, एक महीना रह गया। अभी जब वक्त है पढ़ने का तो पढ़ाई पे पूरा ध्यान दो। कंटेंट सारा अवेलेबल है एप्लीकेशन पे, राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का। ऐप को जाओ, कमेंट सेक्शन से डाउनलोड करो, फर्स्ट कमेंट से लिंक रखा है। कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर है व्हाट्सअप का, टीम से आप मैसेज करके बात कर सकते हैं।